अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my channel. Pakistan Navy Sailor Initial Test Marine and Technical important questions. Dear candidates, आज की वीडियो में जो most important questions and right answers आप कैंडिडेट्स के साथ शेयर करूंगा, ये वही important questions and right answers होंगे जो कि आपके वहाँ पर इनिशियल टेस्ट में आएंगे। तो जो आपका इनिशियल टेस्ट होगा, जब आप पाकिस्तान नेवी के इस Marine और Technical के जब इनिशियल टेस्ट में बैठेंगे तो ये कंप्यूटर पर होता है, और जब आप बैठेंगे तो आपके पास कंप्यूटर की स्क्रीन होगी, आपके हाथ में माउस होगा और आपके पास कीबोर्ड होगा। कीबोर्ड से आप अपना रोल नंबर एंटर करते हैं, सी एन आई सी एंटर करके लॉगिन कर लेते हैं और इसके बाद में नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट होता है आपके क्वेश्चनिंग का। तो सबसे पहले आपके पास आएंगे वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट, उसके बाद आएंगे नॉन वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट और सबसे लास्ट में आएंगे एकेडमिक टेस्ट। आज की वीडियो में आपको ऑल डिटेल्स, ऑल क्वेश्चन से रिलेटेड आपके साथ शेयर की जाएंगी। इंशाअल्लाह इस वीडियो को देखने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि आप खुद का जो टेस्ट है वो बआसानी पास कर सकते हैं। इस वीडियो में इंशाअल्लाह आपके साथ all types of questions share किए जाएंगे, यानी तमाम किस्म के क्वेश्चन शेयर करूंगा जो कि आपके वहां पर आएंगे। इंशाअल्लाह आप ऑल टाइप्स को जान लेंगे तो आप अपना टेस्ट बआसानी पास करके नेवी का हिस्सा बन सकते हैं। तो चलते हैं स्टेप बाय स्टेप, आपको ऑल डिटेल्स से रिलेटेड आगाह कर देता हूँ। वीडियो थोड़ी सी लेंथी हो सकती है, जबकि इंशाल्लाह इस वीडियो को देखने के बाद आप बहुत कुछ सीख भी पाएंगे और आप अपना टेस्ट तो पास कर ही लेंगे, इंशाल्लाह कर लेंगे। चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की जानिब। अच्छा, आप, आपने ना जो भी मैं समझाऊँ ना अच्छे से समझ लेना है। ये देखिए, what number comes next in the following series. ऐसे क्वेश्चन आएंगे वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट में, अच्छे से सुन लेना। सबसे पहले हम जानते हैं वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट की टाइप से रिलेटेड, इसमें किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। तो अभी देखिए, ऐसा क्वेश्चन होगा, what number comes next in the following series. नीचे ये सीरीज होगी और यहाँ पर ऑप्शंस होंगे। आपने इन सीरीज में से यहाँ पर क्या आएगा ये सर्च करना है, इसमें से यहाँ पर क्या आएगा ये सर्च करना है। तो वो आप कैसे करेंगे इसे समझें कि ये तीन कैसे बन गया, ये ज़ीरो कैसे बन गया, ये फोर्टी फोर कैसे बन गया, ये नाइन्टी वन कैसे बन गया, ये सिक्सटी थ्री कैसे बन गया, और नीचे ये ऑप्शन कैसी हैं, नौ एक सात आठ तीन, ये कैसा क्वेश्चन है। थोड़ा सा आप समझें, इंशाल्लाह आप समझ लेंगे। मैं आपको गाइड कर देता हूं, चूंकि अभी फर्स्ट क्वेश्चन है, मैं आपको गाइड कर देता हूं। ये देखें, छः में से तीन निकाले तीन, चार में से चार निकाला जीरो, नौ में से एक निकाला तो क्या आंसर आया आठ। समझ आया? बिल्कुल आसान है, देखने में टफ लग रहा है। नेक्स्ट की जानिब चलते हैं, एक और टाइप समझाता हूं आपको।
अभी ये देखें, है बिल्कुल वैसे ही, जबकि इसमें मेथड अलग होगा। ये देखिए ऊपर वैसे ही लिखा हुआ है what is next number in the following series. अब इसमें देखिए four eight twenty four ninety six, तो अभी नीचे ऑप्शन इतनी बड़ी बड़ी आ चुकी हैं, तो अभी ये कैसे सोल्व होगा? ये कुछ अलग मेथड से सोल्व होगा। थोड़ा सा सोचिए, मैं आपको टू सेकेंड ओनली देता हूँ जी। तो कुछ समझ आया? इतना कम टाइम मैंने आपको क्यों दिया? क्योंकि वहां पर आपके पास ओनली टू या थ्री सेकेंड्स ही तो होंगे, वहां पर टाइम बहुत ही ज़्यादा शॉर्ट होता है। आपने अपने माइंड को शार्प रखना है, तो यहाँ पर ही सब कुछ समझ लें। ये देखिए चार दो आठ, आठ तीन चौबीस, और चौबीस को जब चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन्टी सिक्स, और नेक्स्ट जब नाइन्टी सिक्स को पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा? फोर एटी। तो इस तरह से ये क्वेश्चन सोल्व होगा। नेक्स्ट टाइप समझ लेते हैं। अब ये देखें, ये कुछ और अलग सा आ गया। What is missing number, तीन चार और ये क्वेश्चन मार्क आ चुके हैं। वो कह रहे हैं कि ये जो, अ, मिसिंग नंबर है, ये जो क्वेश्चन मार्क है, इस जगह पर क्या आएगा? तो अभी देखिए यहाँ पर तीन है, यहाँ पर चार है, यहाँ पर पाँच होना चाहिए। तो अभी नीचे तो पाँच है नहीं, यहाँ पर ज़ीरो है, तीन है, आठ है, सिक्स है और यहाँ पर दस है। तो ये भाई कैसा क्वेश्चन है? तो ये इसमें कुछ मेथड अलग टाइप का है, आपने समझना है क्वेश्चन को कि भाई कैसे सोल्व होगा। आपने ये नहीं कहना भाई यहाँ पर पाँच है, पाँच लगना था, यहाँ पर पाँच नहीं है तो ये तो क्वेश्चन है ही नहीं ठीक। ऑल क्वेश्चन ही ठीक होंगे, आप नहीं ठीक होंगे करने के लिए, ठीक है। तो ये देखें तीन है, एक दो तीन लाइन, चार है, एक दो तीन चार, ठीक है। पहले समझ आया था कुछ इस तरह से हो सकता है। अभी ये देखें ये क्वेश्चन मार्क है ना, एक दो तीन चार पाँच और छः, तो भाई डी ऑप्शन राइट हो गया, ठीक है। तो सिक्स इसका राइट आंसर हुआ। नेक्स्ट की जानिब चलते हैं। अब इस क्वेश्चन में आप देखें कि which one is different from the rest. वो कह रहा है कि ये जो क्वेश्चन है, ये जो ऑप्शंस हैं, इनमें से एक डिफरेंट है, वो कौन सा है? अभी देखिए दिल्ली, काबुल, ढाका, ये क्या है? कैपिटल, जबकि जो कराची है वो सिटी है, तो ये डिफरेंट हुआ। इस तरह के भी क्वेश्चन आएंगे। अभी ये देख लें, if FET is to TEF then TAR is to dash. अभी ये देखिए ए सी बी डी जो भी ऑप्शंस हैं इनमें से देखिए क्या राइट होगा। तो अभी ये देखिए मैं आपको गाइड कर देता हूँ, एफ ई टी का उल्ट किया टी ई एफ हो गया। अभी टी ए आर का उल्ट करेंगे तो क्या आएगा? A option R A T, ठीक है। इस तरह का भी क्वेश्चन आएगा, इजी भी होगा, देखने में टफ लगेगा। नेक्स्ट चलते हैं। अभी ये देखें इस तरह के भी क्वेश्चंस आएंगे आपको वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट में। My mother is your brother sister, what is I to you. Question में आंसर है, आप कॉपी पेंसिल पकड़ें और एक छोटी सी मदर बना लें, साथ में एक ब्रदर बना लें, स्केच बनाने हैं ना, साथ में ब्रदर बना लें, फिर सिस्टर बना लें, फिर ऐसे करें जैसे बातें करें, तो फिर आपके पास वहां पर क्या आंसर निकलेगा? नेफ्यू।
My mother is your brother sister, what is I to you? Cousin, uncle, nephew, brother. तो नेफ्यू होता है। इस क्वेश्चन को यहाँ पर पोज करें और कॉपी पेंसिल पकड़कर स्केच बनाकर अच्छे से सोचें, अपने माइंड में सोचें या स्केच बना के सोचें, तो आप जानेंगे इसका जो राइट आंसर है बी ऑप्शन है। नेक्स्ट चलते हैं। अभी इसमें देखिए what number comes next in the following series. ये सीरीज कुछ और अलग टाइप की है, ये सबसे टफ सीरीज है। तो अभी देखिए 62, 3, 84, 2, 93 और यहाँ पर ऑप्शन में देखिए क्या आएगा। तो अभी आपको 5 सेकंड देता हूँ, अच्छे से समझें, उसके बाद मैं आपको इसे सोल्व करके बता देता हूँ। अभी आपके जो 5 सेकंड्स हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। ये देखें, अ, 3 2 6, 2 4 8 और 3 और 3 9। अगेन से समझें, what number comes next in the following series. अब यहाँ पर क्या आएगा, 3। वो कैसे, ये कुछ इस तरह से सोल्व हो रही है। ऑल सीरीज डिफरेंट टाइप से सोल्व होती हैं, आपने अपने माइंड का इस्तेमाल करना है। 3 2 6, 4 2 8 और 3 और 3 9। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। अभी ये देखें, ये भी क्वेश्चन कुछ अलग टाइप का है। Sailor is to air force, then airman is to dash, shopkeeper, navy, cobbler, army. अभी इसमें देखें, इसमें सीलर किसमें होता है, नेवी में। यहाँ पर कह रहा है कि sailor is to air force, then airman is to navy. वो कैसे होगा, जैसे पुलिस में कांस्टेबल भर्ती होता है मैट्रिक की बेस पर, आर्मी में सोल्जर भर्ती होता है, उसी तरह नेवी में सीलर भर्ती होता है मैट्रिक की बेस पर, और एयरफोर्स में एयरमैन भर्ती होता है। तो अभी हम उल्ट कर रहे हैं, वो सीलर को एयरफोर्स पर कर रहे हैं, तो हम एयरमैन को navy is the right answer. Next की जानिब चलते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये जो क्वेश्चन आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ये मोस्टली आते ही आते हैं, ठीक है, ये रिपीटेड क्वेश्चन हैं। If yesterday was Monday, what day is after tomorrow. तो जैसा भी क्वेश्चन हो, आपने सबसे पहले, अ, जब भी बैठना है अपने टेस्ट में, ये चूँकि क्वेश्चन आते ही आते हैं ना, तो इसलिए जब भी बैठना है क्वेश्चन, अ, अ, अपने टेस्ट के लिए, इनिशियल टेस्ट के लिए कंप्यूटर पर, वहाँ जिस डेस्क पर आप बैठे होंगे ना, वहाँ पर आपको छोटा सा एक वाइट बोर्ड मुहैया किया गया होगा और आपको वाइट बोर्ड मार्कर दी जाएगी। आपने बैठते सारे लिख लेना है, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, छोटे छोटे लिख लेने हैं, एम ओ एन मंडे और T U E Tuesday, W E D, यानी शॉर्ट सी फॉर्म आपने लिख लेनी है। उनमें आपको इजी क्या होगा, ये देखें, अभी यहाँ पर आप आ, ऐसे काउंट करें ना फिंगर पर, yesterday was Monday, what day is after tomorrow, तो इस तरह से तो आपका टाइम ही बहुत ज़ाया हो जाना है। जबकि जब आप वहाँ पर इस तरह से लिख लेंगे ना Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, ठीक है, जब आप लिख लेंगे तो आप जट से कर लेंगे मंडे, उसके बाद उससे पहले यस्टरडे, उसके बाद आफ्टर टुमारो, तो आप डायरेक्ट निकाल लेंगे कि इसका जो आंसर है वो थर्सडे है। आप डायरेक्ट से जट से लिख के नेक्स्ट क्वेश्चन की जानिब चले जाएंगे। और नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, which one is different from the rest, फिर से डिफरेंट आ गया, इसमें कैसे है, मेलन, कैरेट, ऑरेंज और मैंगो। इसमें जट से आपको पता चल जाना चाहिए था कि इसमें कैरेट डिफरेंट है, वो कैसे कैरेट डिफरेंट है। ये देखिए बकिया तो फ्रूट्स है ना, तो ये वेजिटेबल है, तो ये डिफरेंट हुई। नेक्स्ट की जानिब चलते हैं। अच्छा, ये जो क्वेश्चन है इसे अच्छे से यहाँ पर वीडियो को पॉज करें और सोचें कि इसमें यहाँ पर राइट आंसर कौन सा लगेगा। टू टू फोर फोर, यहाँ पर सिक्स के बाद सिक्स आना चाहिए था, जबकि उसने एट लिख दिया। अभी नीचे इसमें से ऑप्शंस में से इसका राइट आंसर कौन सा होगा, तो आप जवाब जो है वो कमेंट में देंगे और मुझे समझाएंगे भी कि भाई इसका राइट आंसर क्या आता है और कैसे आता है। यहाँ पर वीडियो को पॉज करें, अच्छे से सोचें, खुद भी सोचें, वीडियो को पॉज करें, यहाँ पर दोस्तों को भी दिखाएं कि भाई ये कैसे सोल्व होगा। तो आप मुझे इसी वीडियो के कमेंट में से सोल्व करके बताएंगे और बताएंगे कि ये कैसे सोल्व होगा। तो चलते हैं, अब हम जानते हैं नॉन वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट। तो आपका जो नॉन वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट का पोर्शन होता है ये कुछ इस टाइप का होता है। ये आपके टेस्ट में बहुत ही आसान पोर्शन है, यानी आपके टेस्ट पास करने के लिए बहुत ही आसान है। क्योंकि इसके नंबर भी साथ में काउंट होंगे तो इससे ही आपका वर्बल भी इंशाल्लाह क्लियर हो जाएगा। अभी ये देखें कि ये कैसे सॉल्व होगा। वो कह रहा है कि इससे इज टू ये बन गया, अभी एज, अभी इससे क्या बनेगा। नीचे ये आपको ऑप्शंस दी गई ए बी सी डी और ई, और नेक्स्ट यहाँ पर आपने ये देखें आपके पास ना वहाँ पर इस तरह से नीचे जो है वो आ, आप इस जगह पर क्लिक करके इनका इंतखाब नहीं करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे। ए के सामने ये अगर ए ऑप्शन राइट होगी तो ए का यहाँ पर करेंगे, बी राइट होगी बी का यहाँ पर करेंगे, सी राइट होगी, ठीक है, इस तरह से आप करेंगे। मैंने ये डायग्राम इसलिए बनाई, ऑल जो सब कुछ स्केच इसलिए बनाया ताकि आपको समझा सकूँ। जो वर्बल होंगे वो भी ऐसे ही होंगे, जो ऊपर इस तरह से क्वेश्चन होगा, नीचे ए बी सी जो है वो चूज़ करने के लिए इस तरह से होगी। ए के सामने इस जगह पर आपने क्लिक करना है, बी के सामने इस तरह से, ठीक है, जो भी होगा। अभी आपको क्वेश्चन समझाने लगा हूँ। ये है नॉन वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट। तो ये देखिए वो कह रहा है इसके बाद ये बन गया तो इसके बाद क्या बनेगा, तो भाई इसके बाद जो बनेगा ये देखें, अगर इसके बाद ये बन गया ना तो इसके बाद ए ऑप्शन राइट हो जाएगी। वो कैसी होगी ये देखिए, इसमें ये जो डार्कनेस है ये ख़त्म कर दी गई, ये देखिए इस तरह से ब्लैंक हो गया। अभी ये जब ख़त्म करेंगे तो ए ऑप्शन राइट हो जाएगी। नेक्स्ट की जानिब चलते हैं।
अभी यहाँ पर ये देखो इस तरह से कहेगा which one of the following is different from the rest. आपके नॉन वर्बल में डिफरेंट का भी पोर्शन होगा जिसमें आपको कुछ इस तरह से देखें एरोप्लेन्स बनाए हुए हैं ना, तो अभी ये देखिए ये पांच जहाज़ हैं, एक दो तीन और चार और पाँच, ये देखें ए बी सी डी, ठीक है, जो भी है। तो अभी इन सब में से एक डिफरेंट है, वो कौन सा है, वो बी डिफरेंट है। देखिए बकिया सबके विंग्स मुकम्मल है, इसका एक कटा हुआ है, ठीक है, तो ये डिफरेंट है। तो नीचे यहाँ, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगी, तो आपने बी का इंतखाब कर लेना है। नेक्स्ट की जानिब चलते हैं। नेक्स्ट में आपको और समझा देता हूँ। ये देखें आपके पास वहाँ पर इस तरह के भी क्वेश्चन आएंगे। इसमें आप देखिए कि ऊपर ये लाइन है और इसमें ये ब्लैंक है, इसमें इस तरह से लाइनिंग की हुई है और ये डार्क है। अब ये देखिए पिक्चर्स वैसी हैं और ये जो शेप्स हैं ये चेंज हो चुकी हैं। अभी ये देखिए नीचे यहाँ पर क्या आएगा, अब ये देखिए इसमें ब्लैंक, डार्क भी हो गया, ब्लैंक भी हो गया। अभी एक पिक्चर गायब है, पिक्चर कौन सी गायब है, जो स्केयर टाइप पिक्चर थी ना वो भी गायब है, और जो इस तरह की लाइनिंग थी वो इसमें नहीं आई। तो ये जो सी ऑप्शन होगा ये राइट हो जाएगा। देखिए नीचे लिखा भी हुआ है अशकाल में सी है, ठीक है, शक्ल में सी है, तो C option is right. Next की जानिब चलते हैं। नेक्स्ट मैंने सोल्व किए हुए हैं ताकि आपको ईजी समझ आ सके। तो अब ये देखें आपके पास वहां पर ऐसा भी क्वेश्चन आएगा, ये डॉट लगे हुए हैं, इसके बाद ये बन गया लाइनों वाला, तो इन डॉट्स के बाद क्या बनेगा, तो भाई बी ही बनेगा ना, तो इन पर लाइनें लगा देंगे, बी बन जाएगा। नेक्स्ट की जानिब चलते हैं और इसमें देखें कि इस तरह से ये इस तरह का बन गया। अभी इस तरह से इन ऑप्शंस में से कौन सा बनेगा, तो इसमें देखें भाई इसमें अंदर आके डार्क हो गया। अभी ये वाला अंदर आके जब डार्क होगा ना तो ये जो डी ऑप्शन है ये राइट हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट की जानिब चलते हैं। सब कुछ ही समझिएगा, ऐसा ना कीजिएगा कि भाई मैं अभी नेक्स्ट नेक्स्ट देख लूं या वीडियो को आगे करके देख लूं। अगर आप ऐसे करेंगे ना तो ये ऑल जो, जो भी हैं आपको समझ नहीं आएंगी। अभी आपको इजी लग रही है ना, वहाँ पर आपको समझ नहीं आएगी। इन्हें अच्छे से मेरे से समझ लें, फिर आप वहाँ पर जान पाएंगे कि इनमें डिफरेंस कौन कौन सा है। तो अभी ये देखें इस तरह से कितनी लाइन्स थी, एक इस तरह से इस तरह का बना। अभी इस तरह से इन ऑप्शंस में से क्या बनेगा ये आपको समझाने लगा हूँ। इसमें लाइन्स सबसे पहले काउंट करें, वन टू थ्री और फोर, और dots one two three, three dots हैं और फोर लाइंस हैं। यहाँ पर इसके बाद इन्हें हॉरिजेंटल को वर्टिकल करके इसकी लाइन को हाफ कर दिया गया, ये चार थी दो कर दी गई, और जो डॉट्स है तीन उन्हें आपस में फैला दिया गया, एक दो यानी उनके दरमियान जो फासला था उन्हें ज़्यादा कर दिया गया। अभी इस तरह से हो गया। अभी इसमें लाइंस कितनी हैं, एक दो तीन और चार, इसके डॉट्स आपस में क्लोज हैं, इन्हें जब दूर करेंगे तो जब टू लाइंस करेंगे हॉरिजेंट, वर्टिकल से हॉरिजेंटल करेंगे, ये हॉरिजेंटल से वर्टिकल हुआ है, अभी ये वर्टिकल से हॉरिजेंटल होगा, तो ये बी ऑप्शन इसकी राइट हो जाएगी। नेक्स्ट की जानिब चलती हैं।
अब इसमें देखें ये क्लॉकवाइज मूवमेंट है, अच्छे से समझिएगा इंशाल्लाह, आप जान लेंगे कि अच्छा ये क्लॉकवाइज नहीं है, एंटी क्लॉकवाइज है। समझिएगा क्लॉकवाइज कौन सी होती है, अगर जैसे घड़ी चलती है ना ऐसे, बिल्कुल ऐसे घूम के आती है, ये क्लॉकवाइज मूवमेंट होती है। अगर ये उल्ट चलेगी तो एंटी क्लॉकवाइज, यानी क्लॉक के उल्ट हो गया एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। तो ये एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट हो रही है, मैं आपको गाइड कर देता हूँ। अभी देखें ये एक पिक्चर है ना, अच्छे से मोबाइल को अपनी आंखों के नज़दीक करें ताकि आपको समझ आए, तो अच्छे से समझिएगा। ये देखें ये लाइंस है ना, तो इसमें डार्कनेस ही देखिए, डार्कनेस नेक्स्ट पिक्चर में ऊपर चली गई, ये इस जगह पर चली गई, ये ब्लैंक इस जगह पर आ गया, ये लाइंस नेक्स्ट में चली गई, ये देखें ऐसा ही हो रहा है ना, और ये वाली चीज़ यहाँ पर आ गई और ये वाली ऊपर चली गई यहाँ पर, ठीक है, और ये वाली नेक्स्ट यहाँ पर आ गई। अभी ये देखिए जब इसे एंटी क्लॉकवाइज करेंगे ना तो अभी ये वाला हिस्सा यहाँ पर चला जाएगा, ऐसा हो गया, जो ब्लैंक है वो उसके बाद आ जाएगा, ऐसा हो गया, जो ये वाला है वो यहाँ पर आ जाएगा, ऐसा ही हो रहा है, तो डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। इस तरह के भी क्वेश्चन आएंगे, और भी टाइप्स देख लेते हैं। अभी ये देखें तो ये जो क्वेश्चन है ये अभी ऐसा हुआ, ऐसा हुआ है ना, जैसे हम इसे यहाँ से पकड़ के ना जब सीधा करेंगे ना तो इस तरह का हो जाएगा, ठीक है। जब हम इसे पकड़ कर सीधा करेंगे ना तो ये डी ऑप्शन राइट हो जाएगी। अच्छे से यार वहाँ पर देख के लगाना, कोई गलत मत कर देना, जल्दबाजी में यार मुझे आता ही आता है, इस तरह से कैंडिडेट करके ना बाद में फेल होके आ जाते हैं, तो आपने ऐसा नहीं करना, अच्छे से यार अपना माइंड का इस्तेमाल करना, ईजी है, इतने टफ नहीं है, ईजी है। नेक्स्ट चलते हैं। अभी ये देखें ये भी आसान है, जबकि इसमें क्लॉकवाइज मूवमेंट है, इसमें ऐसी मूवमेंट है, ठीक है। अब ये देखें ऐसे से ऐसा बन गया, अभी ऐसे से इन ऑप्शंस में क्या बनेगा मैं आपको बताने लगा हूं। अभी ये देखिए डार्कनेस नेक्स्ट यहाँ पर आ चुकी है, यहाँ पर आ गई, अभी नेक्स्ट यहाँ से यहाँ आ चुकी है, यहाँ, अभी यहाँ से कहाँ जाएगी, यहाँ पर, तो ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट की जानिब चलते हैं। तो नेक्स्ट देखें भाई, इसमें ये वाला जो सर्कल का पार्ट था ना, जो भी था, इसे यहाँ से कट करके जो इसके अंदर वाला हिस्सा था ना उसे निकाल लिया गया है, और जो अंदर वाला हिस्सा यहाँ पर इसकी डार्कनेस कर दी गई और यहाँ पर से इसे होरिजेंट, वर्टिकल से हॉरिजेंटल कर लिया गया। अभी ये ऊपर वाली लाइन सब कुछ ख़त्म कर देंगे, ओनली सर्कल वाला हिस्सा लेंगे और इसे वर्टिकल से हॉरिजेंटल कर देंगे, तो बी ऑप्शन राइट हो जाएगी। अच्छे से समझें यार, बहुत ही आसान है। नेक्स्ट की जानिब चलते हैं। अभी ये देखिए इस टाइप के भी क्वेश्चन आपको वहाँ पर आएंगे। इसमें देखें ये जो डार्क लाइंस है ना, डार्क लाइंस, इन्हें हमने अलग कर लिया है, ये अलग आ चुकी हैं, ओनली इन्हें हमने इकट्ठा करके लिखा ना, एक दो तीन और चार। अभी ये देखें एक दो तीन और चार, इसमें डार्क वाली को इकट्ठा कर लिया। अभी इसमें जब डार्क वाली को इकट्ठा करेंगे तो ए ऑप्शन राइट हो जाएगी, ठीक है। पहले बड़ी आएगी, उसके बाद छोटी, फिर छोटी। है देखिए बड़ी छोटी और छोटी। नेक्स्ट की जानिब चलती हैं।
अभी ये भी समझने का इस टाइप के भी क्वेश्चन आएंगे, तो ये बहुत ही आसान है। इससे ऐसा बन गया, अभी इससे इन ऑप्शन में के, इन ऑप्शन में से क्या बनेगा, बोल बोल के मेरी ज़ुबान भी थरथराने लगी है। तो देखें इसमें ऐसा बन गया, वो कैसे बना ये देखें, जो सबसे बाहर वाला है ना उसे अंदर कर लिया और जो अंदर वाला है उसे बाहर कर लिया, उसे एक एक करके किया। दे, दे, दे ये देखें, बाहर वाले को सबसे छोटा और सर्कल वाले को उससे छोटा और जो अंदर वाला था उसे बाहर कर लिया। अभी इसमें देखें जो सर्कल वाला है वो सबसे छोटा होगा, डी में देखें, और जो ये अंदर वाला था, सॉरी सर्कल वाला और अंदर वाला उसके अंदर आ गया, और सबसे जो सेंटर में था ये कुछ इस तरह से वो बाहर चला गया, ठीक है। यानी ये जो स्क्वायर सा टाइप रेक्टेंगुलर रेक्टेंगल टाइप था वो बाहर चला गया। तो नेक्स्ट चलते हैं, ये नॉन वर्बल का लास्ट है, इसके बाद हम एकेडमिक पढ़ेंगे, इसी इसी वीडियो में पढ़ेंगे। तो ये नॉन वर्बल का लास्ट है, इसमें आपको ना कुछ इस तरह से सेक्शन से पीस भी आएंगे, यानी कटे हुए पीस। वो कैसे, अभी वो कह रहा है इसमें ऐसा बन गया, तो इसके बाद ऑप्शंस में से कौन से बनेंगे। तो देखें बहुत ही आसान है, ये देखें, ये आप ऐसे ही समझें ये चीज़ काट दी गई है, इसमें से काट के ये नेक्स्ट, ये देखिए ये दायरा जो था वो इतना सा रह गया, इसका जो हिस्सा कटा वो भी हमने अलग कर दिया। अब ये देखें कुछ इस तरह से आ गया। अब ये देखें अगर इसमें से इस चीज़ की भी कटिंग कर दें, यहाँ से भी कटिंग कर दें, तो ये कुछ इस तरह से आ जाएगी। अब इसमें देखें चूंकि हमने इसका नेक्स्ट ऑप्शंस में से देखना है ना, तो बी ऑप्शन राइट है। वो कैसे है, इसमें देखें, इसमें जब इतना हिस्सा काटेंगे तो ये हो जाएगा, जब इसमें इतना काटेंगे तो ये हो जाएगा। अभी यहाँ से जब इतना ये काट देंगे, यहाँ से ये काट देंगे, तो ये आंसर बी जो है ये राइट हो जाएगा। तो अभी हम चलते हैं एकेडमिक के पोर्शन की जानिब। तो कैंडिडेट्स अभी हम आ चुके हैं एकेडमिक के पोर्शन पर। यह है जी एकेडमिक का फर्स्ट क्वेश्चन। तो फर्स्ट क्वेश्चन से पहले सब्सक्राइब करें Teach & Learn मज़ीद तैयारी की वीडियोस के लिए। ऊपर लिखा हुआ था, मैंने कहा बोल ही दूं। तो ये एकेडमिक का फर्स्ट क्वेश्चन। अच्छा, एकेडमिक में क्या क्या होगा? इसमें इंग्लिश होगी, मैथ होगी, फिजिक्स होगी, जनरल नॉलेज होगा, ये सब कुछ होगा और सब कुछ आएगा आपकी मैट्रिक बेस पर ही, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, he wore a beautiful dress. Beautiful is, अभी वो कह रहा है कि ये एक सेंटेंस है, he wore a beautiful dress, और ब्यूटीफुल इसमें क्या है? इसमें एडवर्ब है, एडजेक्टिव है, नाउन है, प्रोनाउन है, भाई क्या है इसमें? तो इसमें जो ब्यूटीफुल है वो है जी एडजेक्टिव, ठीक है। ब्यूटीफुल आए, न्यू आए, ये सब क्या होते हैं? एडजेक्टिव। नेक्स्ट चलती हैं, Two words with very close meanings are called. दो अल्फाज जिनके मायने आपस में बहुत ही ज़्यादा मिलते जुलते हों उन्हें क्या कहते हैं? A option antonyms, B option synonyms, C option homonyms and D option none of the above, यानी इनमें से कोई भी नहीं। तो अभी two words with very close meaning are called क्या आएगा? ऑप्शन बी सिनोनिम्स। और जिनके उल्ट होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? एंटोनिम्स। और जिनके आपस में क्लोज होते हैं, जिनके मीनिंग मिलते जुलते होते हैं, उन्हें सिनोनिम्स कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी के correct this sentence by using right option. I am tired as I am working since morning. समझना है आपने मेरे साथ। Correct this sentence by using right option. I am tired as I am working since morning. जो तो टेंसेस जानते हैं वो तो जड़ से जान लेंगे, और जिन्हें नहीं पता उन्हें मैं समझा देता हूँ। ए ऑप्शन है I have been working, B option I was working, C option I had been working और डी ऑप्शन है I will be working. तो अभी देखिए यहाँ पर ऑप्शन कौन सी राइट है, यहाँ पर ऑप्शन है A right, I have been working. वो क्यों आया? अभी देखें ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस का फिक्र है, सिंस मॉर्निंग लगा है ना, सिंस मॉर्निंग, और यहाँ पर वर्किंग सिंस मॉर्निंग, यहाँ पर I am लिखा हुआ है, ठीक है, तो I have been working आना चाहिए, ठीक है। तो I have been लगता है, have been has been किस में लगता है? प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस में, ठीक है। तो आप, अ, उम्मीद है आप समझ गए होंगे। अगर आप टेंसेस नहीं जानते तो काइंडली टेंसेस पर थोड़ी सी तवज्जो दें, क्योंकि इंग्लिश का जब भी टेस्ट होगा उसमें टेंसेस से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे। तो नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट भी आर्टिकल से रिलेटेड है जी कि select the correct article used in the sentence. Sentence कौन सा है? When I met him he was dash intermediate. When I met him he was dash intermediate. तो from the given choices A option है A, B option N, C option the and D option 1। तो अभी यहाँ डैश में क्या लगेगा? तो बहुत ही आसान है, जो थोड़ी सी इंग्लिश जानते हैं उन्हें भी, अ, मालूम हो गया होगा कि एन लगेगा, क्योंकि जब भी डैश के बाद वाला, अ, जो, अ, जो भी है अल्फाज वर्ड जो भी है स्टार्ट होता है आई, अ, ए ई आई ओ यू, इससे स्टार्ट होना तो उससे पहले क्या लगता है? एन। याद रखिएगा ए ई आई ओ यू। अभी ये किससे स्टार्ट हुआ है? आई से, तो ए ई आई ओ यू, तो डैश में क्या लगेगा? एन। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट भी समझने का fill in the blank, fill in the blank, ये ब्लैंक आएगा। और Aslam is senior dash me, A option for, B option of, C option on, D option to. तो जब भी मी आए ना तो उससे पहले तुक्का लगाना है ना, तो टू लगा देना, ठीक है, ये बात याद रखना। जब भी मी आए ना उससे पहले तुक्का लगाना है तो टू लगा देना, ये एक तुक्का है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। ये जी के most of the guest arrive dash buses. तो जब भी बसेस, कार और आना हो या जाना हो तो किससे करते हैं हम? इन, बाय, ऑन, विथ। तो तब हमेशा बाय लगेगा, बी ऑप्शन। नेक्स्ट चलते हैं, चूज द करेक्ट स्पेलिंग। ये बिजनेस की स्पेलिंग है, बिजनेस। तो अभी देखिए भाई कौन से राइट हैं, ए है, बी है, सी है, डी है। देखें भाई ये सेकंड से चल रहे हैं, जैसे गुड होगी मैं राइट आंसर लगा दूंगा। तो देखें इसमें करेक्ट है A option, B U S I N E double S. Business भी आ सकता है, आइडियोलॉजी भी आ सकता है, एडमिनिस्ट्रेटर भी आ सकता है, ल्यूटिनेंट भी आ सकता है यानी लेफ्टिनेंट, और यहाँ पर गवर्नमेंट भी पूछा जा सकता है, यहाँ पर कुछ भी, अ, प्रीशियस भी पूछा जा सकता है। यानी जो करेक्ट स्पेलिंग का पोर्शन होगा वो भी लाजमी आएगा। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है select the correct tense use in the sentence. The maid was washing the clothes. A option past perfect tense, B option past continuous tense, C option past perfect continuous tense और डी ऑप्शन है पास्ट इंडेफिनिट टेंस। तो देखिए इसमें राइट ऑप्शन कौन सी है, तो ये बी है पास्ट कंटिन्यूस टेंस। वो कैसे है, ये फिर से वही बात आ गई यार, टेंसेस जानना ज़रूरी है, टेंसेस को समझो फिर इन क्वेश्चंस को समझना। तो मैं आपको गाइड कर देता हूं अभी, चूंकि गाइड करना तो मेरा फ़र्ज़ है, चाहे आपको आते हो या ना आते हो, जानना यार बहुत ही ज़रूरी है। जिन्हें टेंसेस नहीं आते वो लाजमी टेंसेस को जानिएगा, टेंसेस के बगैर आपका इंग्लिश का पोर्शन क्लियर नहीं होगा। तो अभी ये देखें वाज और वॉचिंग, हम इससे जान सकते हैं वाज और वर लगता है कंटिन्यूस में, और, अ, पास्ट में वाज और वर पास्ट में लगता है, और I N G आ गया तो कंटिन्यूस का फिक्रा हो गया, ठीक है। तो इससे हमने जाना पास्ट कंटिन्यूस टेंस। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट थोड़ा सा जनरल नॉलेज का पार्ट है। The Suez Canal is in dash. A option Nigeria, B option Libya, C option Egypt. Egypt किसे कहते हैं? मिस्र को। तो डी ऑप्शन फलस्तीन। ये देखिए अभी फलस्तीन आप पढ़ लेंगे, फलस्तीन, ये फलस्तीन होता है। तो इसमें राइट ऑप्शन है सी इजिप्ट यानी मिस्र।
Very important question, Eiffel Towers, uh, Eiffel Tower से related. The main structure work of the Eiffel Tower was completed in A option 1883, B option 1885, C option 1887 and D option 1889. तो इसमें जो राइट ऑप्शन है, बोल बोल के मेरा गला थक चुका है इस बार, और इसमें राइट ऑप्शन है 1889। नेक्स्ट है the height of Eiffel Tower is dash feet. Very important question. A option 1063, B option 1067, C option 1073 and D option 1077. और इसमें जो राइट ऑप्शन है A option 1063 feet. The height of Eiffel Tower is 1063 feet. याद रखिएगा। The capital of Saudi Arabia is A option Makkah, B option Medina, C option Taif and D option Riyadh. ये रियाद नहीं है, रियाज। और इसमें जो करेक्ट ऑप्शन है वह है डी रियाज। जो भी कैपिटल हैं, जितने भी कंट्रीज के हैं, सभी याद करके जाइएगा। अच्छा, अभी थोड़ा सा पार्ट आ चुका है फिजिक्स का। Limiting friction is always dash than rolling friction. Limiting friction is always dash than rolling friction. Less than, अभी सूजी को पता नहीं क्या हो गया, बोंकी जा रही है। तो कोएफिशिएंट इक्वल टू ग्रेटर, तो लिमिटिंग फ्रिक्शन जो होती है वो रोलिंग फ्रिक्शन से हमेशा कम होती है, less than. Transistor consist on dash junction, NPN, PNP, rectifier, both A and B. Very important question. ये ऐसा क्वेश्चन जो कि मोस्टली रिपीटेड, जो कि बहुत ही ज़्यादा बार आ चुका है। Transistor consist on dash junction, तो इसमें जो राइट ऑप्शन है वो बोथ ए एंड बी, यानी एनपीएन भी होता है और पीएनपी भी होता है। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। The rainbow is a result of dash, diffraction, interference, ये आई आएगा स्टार्ट में, ठीक है, इंटरफेरेंस, रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन, ये रिफ्लेक्शन आएगा और ये रिफ्रैक्शन आएगा, ठीक है, कुछ मिस्टेक्स हैं। इंटरफेरेंस आएगा, रिफ्लेक्शन आएगा, रिफ्रैक्शन आएगा, ठीक है। तो इसमें जो करेक्ट ऑप्शन होगी वो होगी रिफ्लेक्शन, ठीक है, यहाँ पर एल लगेगा। The rainbow is a result of reflection. Next, Which which one of the following is a vector quantity? Mass, density, work और weight. Which one of the following is a vector quantity? और इसमें जो राइट ऑप्शन है वो है वेट, वजन, ठीक है, ये वेक्टर क्वांटिटी है। The value of G is dash. ये वैसे जो पेपर हुआ करते थे तब भी ये क्वेश्चन आया करता था, तो अभी देखिए इसमें राइट ऑप्शन कौन सी होगी, ए, बी, सी और डी। और इसमें जो राइट ऑप्शन है वो है ऑप्शन ए। नेक्स्ट चलते हैं। Density of water is mass, uh, is max at dash, 100, 4, absolute 0 या 0। Density of water is max at dash. और इसमें जो राइट ऑप्शन है वो है 4, ठीक है, यानी ऑप्शन बी। तो कैंडिडेट्स चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की जानिब। अच्छा ना, आपको यहाँ पर एक बात क्लियर करता चलूँ कि आपका जो इनिशियल टेस्ट होगा ना, इसमें जो एकेडमिक का पोर्शन है ना, इसमें जो इंग्लिश आएगी वो आपकी नाइन्थ टेंथ, नाइन्थ और टेंथ में से आएगी, और जो होगी ना, अ, आपकी फिज़िक्स वो नाइन्थ और टेंथ में, और जो मैथमेटिक का पोर्शन होगा ना वो भी मैंने यहाँ पर शामिल नहीं किया, शायद मुझे याद नहीं रहा, तो वो होगा 8, 9 और टेंथ की क्लास में से, ठीक है। इस बात को याद रखना, और अपनी जो नाइन्थ और टेंथ और एट की बुक है ना उनमें से सब कुछ होगा, तो अच्छे से याद करके जाइएगा। तो the currency of Qatar is dash, A option dollar, B option dinar, C option dirham and D option riyal. तो इसमें जो करेक्ट ऑप्शन है वो है डी रियाल, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है जी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ओ आई सी, ओ आई सी, ठीक है, ओ आई सी, ठीक है, organisation of Islamic cooperation, O I C was founded on dash. अब इतने लंबे हैं। A option September 25 1969, B option September 25 1967, C option September 25 1969, ये फिर से 9 आ गया, यहाँ पर 8 लगना था, ये मैंने ऑप्शन गलत बना दिया। डी ऑप्शन सितंबर 25 1966। तो इसमें जो राइट ऑप्शन है वो है ए सितंबर 25 1969। याद रखिएगा ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन यानी ओ आई सी। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की जानिब। The deepest point in the world is dash. A option Dead Sea, B option South Pole, C option Mariana Trench and D option Sinai Peninsula, ठीक है। तो इसमें जो करेक्ट ऑप्शन है the deepest point in the world is Mariana Trench.
नेक्स्ट चलते हैं, about dash percent of Antarctica is covered by ice. ये है तो सारी आइस ही ना, अगर हम देखते हैं मैप में तो सब कुछ वाइट ही कलर का नज़र आता है। तो ये कितने परसेंट है भाई अंटार्कटिका जो कि कवर्ड है आइस से? 97, 98, 99 और 100। और इसमें जो राइट ऑप्शन है वो है 98, बी ऑप्शन। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की जानिब। The world's largest island is A option Greenland, B option Finland, C option Indonesia and D option United Kingdom. अच्छा, अभी वर्ल्ड लार्जेस्ट आइसलैंड पूछता है और नीचे इस तरह से हमें जो कंट्री के नेम है वो ही दे रहा है, ठीक है। तो पजल नहीं होना, इसमें जो राइट ऑप्शन है ए है ग्रीनलैंड। नेक्स्ट चल जा भाई। अच्छा, नेक्स्ट अभी फिनिश हो चुके हैं। अच्छा कैंडिडेट्स, आपको बताना चाहता हूँ अभी ये तो क्वेश्चन हो चुके हैं फिनिश। अच्छा, अभी आपको ना इसी वीडियो के लास्ट और इसी वीडियो के कमेंट में मैं ना आपके साथ लिंक शेयर करूंगा। जो कमेंट में होगा ना वो 1400 Mcqs होंगे, उन्हें भी आपने याद करना है, वो नोट्स हैं और जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट आपको दे रहा हूँ, ठीक है। आ, और इसी वीडियो के लास्ट में जो है ना वो आपको लिंक्स दे रहा हूँ। इसी वीडियो के लास्ट में मैंने आ, आपको ना लास्ट में जाएंगे ना, इस वीडियो के लास्ट में जब आप जाएंगे फटाफट से ना अभी चले जाइएगा, अभी यहाँ पर ठहरे मेरी बात सुन लें। लास्ट में जब आप जाएंगे वहाँ पर छोटी छोटी तस्वीरें बनी आएंगी जब वीडियो ख़त्म हो रही होगी, तो तब वहाँ पर जो आपको तस्वीरें मिलेंगी ना वो आइकन होंगे, वो लिंक्स होंगे, उन पर आप क्लिक करेंगे और उनसे वीडियोस ओपन होंगी। तो उन उन वीडियोस को भी वॉच कर लीजिएगा, चाहे वो जिस भी डिपार्टमेंट की हो या आपकी मैं शायद लगा दूँ, नेवी की लगा दूंगा, ठीक है। तो उन पर क्लिक करना और समझ लेना और क्वेश्चंस को समझ लेना, यकीनन आप अपना टेस्ट बआसानी पास कर लेंगे। यार टेस्ट इतना मुश्किल नहीं है, मैट्रिक की लेवल का टेस्ट है और पास करके आना यार, किसी भी सूरत मेहनत करो, जैसे भी करो, पास करके आना टेस्ट। टेंशन नहीं लेनी आपने, कंप्यूटर होगा और कुछ भी नहीं है, वहाँ पर कोई भी कहने वाला भी नहीं होगा। फेल करना है, पास करना है, आपने करना है, ठीक है। तो मेरा ख्याल करना, अपने माँ बाप का ख्याल करना और अल्लाह पाक आपको कामयाबियाँ दे, आप ज़िंदगी में बहुत ही ज़्यादा कामयाब हों। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। इस चैनल को भी लाज़मी तौर पर सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को यार फेमस कर दो, ठीक है। चूँकि मैंने आपको मेहनत से समझाया तो इस वीडियो को जिस भी ग्रुप में चाहो सेंड कर दो, जिस भी ग्रुप में चाहो लिंक सेंड करना, ऐसा ना हो कि वीडियो डाउनलोड करके सेंड कर दो, लिंक सेंड करो ताकि मुझे भी बेनिफिट हो, पढ़ाने वाले को भी और आप पढ़ने वाले को भी। ये वैसे सवाब का भी काम है चूँकि आप नॉलेज शेयर कर रहे हैं, ठीक है। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, अल्लाह हाफिज़।